हेलो हेलो हाई गुड मार्निंग दोस्तों सुबह के छे बज रहे हैं इस समय हम बनाने जा रहे हैं बच्चों के लिए ब्रेड से बनाएंगे सैन्विच यहां हम उबाल रहे हैं आलू बलने के लिए रखने जा रहे हैं धूल के और बताईए आप लोग कैसे हैं यहां मेरी आलू भी उबल गई हम तो बहुत बढ़िया हैं यहां बहुत जल रहा हैं चक्कु से छील लें जल्दी हो जाएगा क्यों कि सुबह इतनी हड़ बड़ी रहती है बच्चों के स्कूल के टाइम पर की पूछिए मत अब जल्दी जल्दी इसको हम छील लिए अब इसको मैस करके इसको हम हलका सा तेल डालके हलका मसाला डालके हम इसको भून लेंगे खुब अच्छे से अच्छे से जब हो जाएगा इसके बाद हम इसको खाली कर लेंगे इसमें मसाला नहीं ज्यादा डालते हलका सा मसाला जैसे धनिया है मिर्चा है लहसुन है सब पीस के अद्रक है यह सब डालके बस यहां थोड़ा थोड़ा हम केचप लगाएंगे सब मे उसके बाद आलू बीच में भरेंगे, और दोनों तरब केचप दोनों ब्रट में लगाएंगे, फिर उसके बाद इसको हम तेल में सेंखें, बहुत अच्छा लगता है, बसलिट बॉट अच्छे से खाते हैं, वैसे हम देते नहीं हैं, बहुत कम देते हैं सब बना के, क्योंक कि हम सब कम यूज करते हैं। देखिए कितना अच्छा सा हो गया। बहुत जल्दी हो जाता है। कराई में बहुत अच्छे से होता है। देखिए सारा बन गया है। दिन लोगों का हम पैख कर दे। सब का। यह देखिए यहां पैक हो गया सबकर लंच अब इसके बाद हम बरतन क्लीन कर लें सारा बहुत ज्यादा बरतन हो गया है सारा क्लीन करने के बाद कि अब खटा खट क्लीन हो गया है डिबब रखे थे पानी गरम करके इसमें लोटे में गरम पानी में घी का डिबब था एक चार का गरम पानी से ही साफ होता है अच्छे से साफ हो जाएगा इसको दोनों हम साफ कर रहें काफी दिन से पड़ा था जब गरम पानी से साफ करो ता अच्छे साफ हो जाता है यह देखो अच्छे से हो गया अगर यह से इसको क्लीन कर दें अबार एक चीज है बिना द्रस के साफ नहीं हो तो कि नहीं एक लिए अच्छे से साफ कर दो कि चितना पना जाता है जिब चितना ही वाला दिब बब धुला जाता है अब यह हो गया अब यहां लंच के लिए हूं डाल चड़ा दे दो पहर खाने ने बाई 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 झाल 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 झाल झाल